एक बार फिर कांग्रेस का असली चेहरा देश के सामने आया, जो जातिवाद, क्षेत्रवाद इस पर राजनीति करती है, तुष्टिकरण की राजनीति करती है और अब तो एक स्तर और नीचे गिर गई है। जातिवाद पर इस तरह की टिप्पणी कि अगर आप पूर्व के हो तो चाइनीज दिखते हो, पश्चिम के हो तो अरब की तरह दिखते हो, उत्तर के हो तो अंग्रेज की तरह दिखते हो, दक्षिण के हो तो अफ्रीकन की तरह दिखते हो। ये किस तरह की सोच है? ये कांग्रेस के लोग टुकड़े टुकड़े गैंग को तो अपनी पार्टी में शामिल करवाते हैं, लेकिन टुकड़े टुकड़े करने की सोच भी रखते हैं। ये क्या सोच लेके चले हैं देश के बारे में? ये किस तरह का जहर उगला जा रहा है? ये किस तरह का वातावरण देश में बनाया जा रहा है? जब ये लोग नरेंद्र मोदी जी के विकास का मुकाबला नहीं कर पाए, नरेंद्र मोदी जी की ईमानदारी का मुकाबला नहीं कर पाए, नरेंद्र मोदी जी के बढ़ते कद और भारत के मान सम्मान को ये पचा नहीं पाए, जब भारत की सीमाओं को सुरक्षित ये देख नहीं पाए, हमारी सेना को सशक्त होते नहीं देख पाए, तब ये इस औछे हथकंडों और बयानों पर उतर आए हैं। कभी ये लोकतंत्र को कुचलने की बात करते हैं तो कभी ये लोग जहां-जहां कांग्रेस के आए वहां-वहां SC, ST, OBC का आरक्षण छीनने का काम कांग्रेस ने किया है। और ये अच्छी बात नहीं है कि SC, ST, OBC के साथ जो धोखा कांग्रेस ने किया, ये वर्ग इनको कभी माफ नहीं करेगा। दूसरी ओर मोदी जी हैं जिन्होंने OBC को संवैधानिक दर्जा दिया, OBC कमीशन को, SC, ST को प्रधानमंत्री फसल बीमा हो या किसान सम्मान निधि हो, सबसे ज्यादा लाभार्थी इकहत्तर percent SC, ST, OBC हैं। पक्के मकान जो प्रधानमंत्री आवास योजना में बने उसके भी अट्ठावन परसेंट लाभार्थी SC, ST हैं। स्कॉलरशिप स्कीम से लेकर मुद्रा योजना के बावन प्रतिशत से ज्यादा लाभार्थी SC, ST हैं। तो मोदी सरकार में तो पंचतीर्थ भी बने तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी के नाम पे बने, नागपुर, मऊ, मुंबई, दिल्ली और लंदन तक में बने। ये है मोदी सरकार। दूसरी ओर है कांग्रेस, जो किसी भी स्तर तक गिर रही है देश को तोड़ने के लिए और किसी एक हिस्से पर राज करने के लिए।